Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी stories, paragraph ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे new words सीखते हैं, अपनी Vocabulary को improve करते हैं। साथ ही जो भी grammer दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि easy way में आपको explain कर सकूँ। सो यस, आज की हमारी स्टोरी होने वाली है फनी इंसिडेंट के ऊपर। पार्ट टू है ये। पार्ट वन ऑलरेडी मैं आपके साथ में शेयर कर चुकी हूँ। पार्ट वन का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में मैं इसको पिन कर दूंगी। और पार्ट थ्री का भी मैं कोशिश करूँगी कि इसी वीडियो के अंदर आपको जब मैं उसको अपडेट अपलोड करूँगी तब वो आपको मिल जाए। स्टार्ट करते हैं रीडिंग। आगे का पार्ट वन आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आइए देखते हैं क्या है। Finally when I reached fifteen Babar Lane I found the door locked. Finally आखिरकार या अंत में, व्हेन जब, आई रीच्ड मैं पहुंचा या मैं पहुंची। क्यों? क्योंकि ये हमारा पास्ट का इंडेफिनिट टेंस है, ठीक है। आई रीच्ड मैं पहुंचा या मैं पहुंची, फिफ्टीन बाबर लेन पंद्रह बाबर लेन पहुंचा। आई फाउंड, आई मतलब मैंने, फाउंड मीन्स पाया, आई का मतलब मैं भी होता है और मैंने भी होता है, ठीक है। फाउंड मतलब पाना, फाइंड की ही सेकेंड फॉर्म होती है फाउंड, ठीक है। ये हमारा प्रेजेंट पास्ट का इंडेफिनिट टेंस है, इसीलिए आई फाउंड मैंने पाया, the door locked, the door यानी कि दरवाजे को, लॉक्ड यानी कि बंद, मैंने दरवाजे को बंद पाया। आखिरकार जब मैं पंद्रह बारह लेन पहुंचा तो मैंने दरवाजे को बंद पाया। आई लुक्ड अगेन, आई मतलब मैंने, लुक्ड अगेन, लुक मीन्स देखना, अगेन यानी कि दोबारा, मैंने दोबारा देखा। To make sure, make sure यानी कि सुनिश्चित करने के लिए या पक्का करने के लिए, दैट की I had come to the right place. I had come यानी कि मैं आया था, टू द राइट प्लेस कि मैं सही जगह पर आया था, ये सुनिश्चित करने के लिए मैंने दोबारा देखा, ठीक है। आफ्टर सम टाइम, थोड़े समय बाद या थोड़ी देर बाद, a neighbour of my friend, neighbour यानी कि एक पड़ोसी, ऑफ माय फ्रेंड मेरे दोस्त का एक पड़ोसी, केम एंड आस्क्ड मी, केम मतलब आया, एंड आस्क्ड मी और उसने मुझसे पूछा। आस्क मतलब पूछना या फिर आस्क मतलब मांगना भी होता है, ठीक है। उसने मुझसे पूछा, why are you standing here, why are you standing here, आप यहाँ क्यों खड़े हैं। तो why are you standing here हमारा क्या होता है, ये हमारा प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूस टेंस है। Do you want to meet, do you want क्या तुम चाहते हो, डू यू वांट, जब डू से हमारा कोई भी सेंटेंस शुरू होता है इसका मतलब क्या होता है कि वो क्या से शुरू होने वाला है। Do you want to meet someone, क्या तुम किसी से मिलना चाहते हो, समवन यानी कि किसी से, क्या तुम किसी से मिलना चाहते हो। आई रिप्लाइड, मैंने उत्तर दिया, या आप ये भी बोल सकते हैं कि मैंने जवाब दिया। यस हाँ, I want to see Mister Sam living in flat number fifteen. I want to see मैं देखना चाहता हूँ, मिस्टर सैम मैं मिस्टर सैम को देखना चाहता हूँ, लिविंग यानी कि जो रह रहे हैं, इन फ्लैट नंबर फिफ्टीन, जो फ्लैट नंबर फिफ्टीन में रह रहे हैं, मैं उनको देखना चाहता हूँ। चाहता हूँ क्यों बोला, क्योंकि सिंपली यहाँ पे वांट है, वांटेड नहीं है, ठीक है। ये हमारा प्रेजेंट का इंडेफिनिट टेंस हो गया। ही इमीडिएटली रिप्लाइड, ही यानी कि उसने, ही का मतलब वह भी होता है और उसने भी होता है। इमीडिएटली उसने तुरंत उत्तर दिया या उसने तुरंत जवाब दिया।
But he change his house last Wednesday. But लेकिन ही चेंज उसने बदला है हिज हाउस उसका घर लास्ट वेनसडे, वेनसडे यानी कि उसने पिछले बुधवार को अपना घर बदला है। एंड और हैज़ गॉन टू आर के पुरम, और वो आर के पुरम चला गया। गॉन यानी कि चला गया। फ्रस्ट्रेटेड यानी कि निराश, निराश में यानी कि फ्रस्ट्रेशन से भरा हुआ मैं। आई केम बैक, मैं वापस आया, टू द बस स्टॉप, मैं बस स्टॉप पर वापस आया। I was feeling hungry, I was मैं था, फीलिंग यानी कि महसूस कर रहा था, हंग्री यानी कि भूखा, मैं भूखा महसूस कर रहा था। अब ये क्या है हमारा, ये हमारा पास्ट का कॉन्टिन्यूस टेंस हो गया, ठीक है, सिंपल है। जब प्रेजेंट का बनाना होता है तो हम इज आर एम का यूज़ करते हैं, और जब पास्ट का कॉन्टिन्यूस बनाना होता है तो हम वॉज वर का यूज़ करके उसके साथ में वर्ब के साथ में जो है आई एन जी फॉर्म को यूज़ करते हैं। आफ्टर सम टाइम, थोड़ी देर बाद या थोड़े समय बाद, it started drizzling. It started यानी कि शुरू हो गई, ड्रिजलिंग यानी कि बूंदाबांदी, थोड़ी देर बाद या थोड़े समय बाद बूंदाबांदी शुरू हो गई। I was now in a fix as to what to do. I was now, अब मैं था, in a fix as to यानी कि असमंजस में होना, व्हाट टू डू कि अब मैं असमंजस में था कि मैं क्या करूं, इस तरीके असमंजस में था। माई यानी कि मेरा, ये चीज़ हमेशा याद रखिए, मैं आपको ये चीज़ बोलती हूँ, एक एक वर्ड को जब आप पढ़ेंगे आपको ईजिली सब चीज़ें अपने आप से क्लियर होती चली जाएंगी, और आप वर्ड मीनिंग पे भी ध्यान देंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। नाउ यानी कि अब, my confusion was compounded by the torrent rain. My confusion, अब मेरी भ्रम की जो स्थिति थी, वॉज मीन्स थी, कंपाउंडेड यानी कि चक्रवर्ती, by the torrent rain. Toleration तो मतलब क्या होता है, एकदम मूसलाधार बारिश, जो बहुत तेज वाली बारिश होती है, कि अब मैं जो है भ्रम में था इस तेज बारिश के, कि कहीं अब तेज बारिश ना हो, मैं इस भ्रम में था। आई हैड रिफ्यूज्ड, मैंने मना किया था, ठीक है, आई हैड रिफ्यूज्ड। जब हैड के साथ में थर्ड फॉर्म का यूज़ होता है, नॉर्मली हैड अगर आ रहा है तो वहाँ पे फर्स्ट फॉर्म यूज़ होती है, बट अगर हैड के साथ में थर्ड फॉर्म का यूज़ हो रहा है वो हमारा पैसिव सेंटेंस हो जाता है। तो मैंने मना कर दिया था टू हैव ब्रेकफास्ट, मैंने ब्रेकफास्ट लेने के लिए मना कर दिया था, इन द होप, इस आशा में, होप मीन्स होता है आशा में, दैट कि I would have it at my friend's house, I would have कि मैं करूँगा, इट इसे मैं करूँगा, एट माय फ्रेंड्स हाउस कि मैं इसे अपने फ्रेंड के, अपने दोस्त के घर में करूँगा। इस आशा में मैंने ब्रेकफास्ट के लिए, सुबह के नाश्ते के लिए मना कर दिया था। किसको? उसकी बहन को। अगर आपने पार्ट वन पढ़ा है तो ज़रूर पढ़िएगा। अगर आप स्टोरी को भी पूरा पढ़ना चाहते हैं, अगर आप सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश देखना चाहते हैं, इंग्लिश सीखना चाहते हैं, तो इसको सिंपली ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एट दिस स्टेज, इस समय या इस स्थिति पर, my anger was mounting. My anger मेरा गुस्सा, वॉज माउंटिंग, माउंटिंग यानी कि क्या होना है, किसी भी चीज़ का बढ़ जाना। मेरा गुस्सा इस समय जो है अब बढ़ रहा था, ऐसा भी आप बोल सकते हैं, वो बढ़ रहा था, माउंटेन की तरह ऊंचा होता जा रहा था, ठीक है, हाई होता जा रहा था।
I was cursing myself I was cursing यानी कि मैं बुरे शब्द बोल रहा था माई सेल्फ अपने आप को। मैं भला बुरा बोल रहा था, आप ऐसा भी बोल सकते हैं, या फिर मैं अपने आप को अपशब्द बोल रहा था, ऐसा भी आप बोल सकते हैं। As well as my faith साथ ही साथ एज वेल एज यानी कि साथ ही साथ माई फेथ मेरी किस्मत को। मैं अपने आप को भला बुरा बोल रहा था, साथ ही साथ अपनी किस्मत को भी मैं भला बुरा बोल रहा था। बट लेकिन I controlled my anger I controlled controlled यानी कि नियंत्रण किया, नियंत्रित। मैंने अपने गुस्से पर नियंत्रण किया या नियंत्रित, मैंने अपने गुस्से को नियंत्रित किया, ऐसा भी आप बोल सकते हैं। I made up my mind made up यानी कि बनाना माई माइंड यानी कि मेरे दिमाग को, मैंने अपने दिमाग को मनाया या मैंने अपने मन को मनाया, ऐसे भी आप बोल सकते हैं। टू मीट सैम सैम से मिलने के लिए मैंने अपने मन को मनाया या बनाया, दोनों ही आप बोल सकते हैं। आई होप ये स्टोरी आपको अभी तक पसंद आ रही होगी कि कितना स्ट्रगल हुआ बेचारे को, क्या क्या चीज़ें उसके साथ में हुई। इसका पार्ट थ्री जो है वो लास्ट पार्ट होगा, वो मैं आपके साथ में बहुत जल्दी शेयर करूँगी। उसका भी लिंक मैं कोशिश करूँगी कि आपको इसी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए, जिससे कि आप तीनों stories एक साथ देख सकें। ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज के थ्री words हैं जिनसे आपको सेंटेंस बनाने हैं, कमेंट बॉक्स में लिखना है। फर्स्ट वर्ड है हमारा इमीडिएटली। इमीडिएटली यानी कि तुरंत, जल्द से जल्द किसी भी चीज़ को करना। नेक्स्ट वर्ड है फ्रस्ट्रेटेड यानी कि निराश। एंड थर्ड वर्ड है ड्रिजलिंग। ड्रिजलिंग यानी कि बूंदाबांदी, हल्की हल्की सी जो बारिश होती है ना, छुप छुप सी बारिश जो होती रहती है, उसको बोलते हैं ड्रिजलिंग यानी कि बूंदाबांदी। इन तीनों से आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स में लिखना है। आज के थ्री वर्ड डिक्टेशन के जो है, फर्स्ट वर्ड है हमारा कंफ्यूजन। डिक्टेशन का फर्स्ट वर्ड है कंफ्यूजन। नेक्स्ट वर्ड है compounded, compounded. And third word है टॉनरेशन, टॉनरेशन। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया है। कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ बताइएगा, क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी। सिंपल है, इजी है, इसमें जितने भी सेंटेंस हैं उनको आप अपनी डे टू डे की लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। और आपको जो भी सेंटेंस लगता है कि ये सेंटेंस मैं बहुत बोलता हूँ या ये मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा बोला जाता है, उसको आप बोलने की प्रैक्टिस कीजिए, उससे आपकी स्पोकन भी इम्प्रूव होगी। Thank you so much for your time.